Jaisalmer के Baiya गांव में निजी कंपनी और ग्रामीणों के बीच पिछले कई दिनों से चल रहा विवाद थमने का नाम नहीं ले रहा है। विवाद में उतरे Shiv विधायक ravindra singh bhati ने Oran और gochar जमीन को कंपनी को नहीं देकर उसे राजस्व में दर्ज कराने के चल रहे आंदोलन की धार को और तेज कर दिया है। कल एक बार फिर वार्ता के बाद धरने पर बैठे Shiv विधायक ने मौके पर ही रात बिताई और भाटी कंपनी की मशीनरी के पास ही चारपाई लगाकर के सो गए। रविंद्र सिंह का सुबह उठने का वीडियो सोशल मीडिया पर खूब वायरल हुआ। रविंद्र सिंह का साफ कहना है कि जब तक Oran gochar संरक्षण की लिखित में गारंटी नहीं मिलेगी तब तक काम शुरू नहीं करने दिया जाएगा। इधर काम शुरू करवाने के लिए पुलिस इमदाद कर रही है। पुलिस के अनुसार निजी खातेदारी भूमि पर काम शुरू करने के दौरान किसी प्रकार की बाधा उत्पन्न करने पर कानूनी कार्रवाई की जाएगी। पुलिस के अनुसार जिला प्रशासन के निर्देशानुसार गाले की बस्ती गांव के निजी खातेदार के खसरा नंबर 550 से 551 में कंपनी की ओर से स्विच यार्ड का काम शुरू करने के दौरान पुलिस जाब्ता उपलब्ध करवाने पर शुक्रवार को नियमानुसार पुलिस जाब्ता लगाया गया है। नियमानुसार ही कंपनी की मशीनरी खातेदारी भूमि के लिए भेजी जा रही है, लेकिन कुछ ग्रामीणों ने मशीनरी के मूवमेंट में व्यवधान पैदा करने का प्रयास किया, जिस पर लोगों को समझाइश करके वहां से हटाया गया। पुलिस के अनुसार निजी खातेदारी भूमि में कंपनी की ओर से निर्माण कार्य शुरू किया गया था, जो नियमों के अनुसार है। बहरहाल प्रशासन व ग्रामीणों के बीच चल रहा विवाद सुलझने के बजाय दिन ब दिन उलझता हुआ जा रहा है, जिससे अंदाजा लगाया जा सकता है कि आगामी दिनों में ravindra singh bhati के समर्थन वाला ये आंदोलन और भी उग्र हो सकता है।